करवाचौत की ये कहानी महरानी वीरवती को लेकर है साथ भाईयों की अकेली बहन थी वीरवती घर में उसे भाईयों से बहुत प्यार मिलता था उसने पहली बार करवाचौत का व्रत अपने माई के यानि पिता के घर में रखा सुबह से बहन को भूखा देख भाई दुखी हो गए उन्होंने पीपल के पेड में एक चलनी की ओर्ट से ऐसा भ्रम बनाया जिसे लगता था कि चंद्रमा उदय हो रहा है वीर्वती ने उसे चंद्रमा समझा उसने व्रत खोल लिया जैसे ही खाने का पहला कौर मुव में रखा उसे नौकर से संदेश मिला कि पती की मौत हो गई है वीर्वती राद भर रोती रही तब ही वहां से रानी इंद्राणी निकल रही थी उनसे उसका दुख देखा नहीं गया वीर्वती ने उनके पैर पकड़ लिये तब इंद्राणी ने बताया कि तुने बिना चंद्रदर्शन के करवा चौत का व्रत तोड़ दिया इसलिए ये कष्ट मिला अब तु वर्ष भर की चौत का व्रत नियम पूर्वक करना तो तेरा पती जीवित हो जाएगा उसने इंद्राणी के कहे अनुसार चौत व्रत किया तो पुना सभाग्यवती हो गई तब ही से अपने अखंद सुहाग के लिए हिंदू महिलाएं करवा चौत का व्रत करती है इसलिए प्रतेक स्त्री को अपने पती की दिरखायों के लिए ये व्रत जरूर करना चाहिए